परिप्रश्नेन, सच्ची स्वतंत्रता क्या होती है? पूज्य लीलाशाह जी बापू कह, कहते हैं, हमारा देश 15 अगस्त उन्नीस को स्वतंत्र हुआ, परंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि हम जैसा चाहें वैसा करें। विदेशों में कोई भी व्यवहार करने की खुली छूट है, किंतु ऐसी उच्छृंखलता से वहां के लोगों का कैसा विनाश हो रहा है। मान मर्यादा, धर्म, चरित्र सब नष्ट हो रहा है। वे मनुष्य होकर पशुओं से भी अधम हो चुके हैं। क्या तुम इसे आज़ादी कहते हो? कदापि नहीं। ये आज़ादी नहीं, महाविनाश है। सच्ची स्वतंत्रता तो ये है कि हम अपने मन इंद्रियों की गुलामी से छूट जाएं। विषय वासनाओं के वश में रहकर जैसा मन में आया वैसा कर लिया, ये स्वतंत्रता नहीं बल्कि गुलामी है। मनमानी तो पशु भी कर लेता है, फिर मनुष्यता कहाँ रही? जब तुम अपने मन पर संयम रखते हो, माता पिता गुरुजनों एवं सत्शास्त्रों की आज्ञा में मन को वश में रखते हुए कार्य करते हो, तब तुम स्वतंत्र हो। इसके विपरीत यदि मन के कहे अनुसार चलते रहे तो तुम मन के गुलाम हुए। भले ही अपने को स्वतंत्र कहो, परंतु हो तुम महागुलाम। अतः मेरे भैया, स्वतंत्रता का अर्थ उच्छृंखलता नहीं है। शहीदों ने खून की होली खेलकर आप लोगों को इसीलिए आज़ादी दिलाई है कि आप अपना, समाज का तथा देश का कल्याण कर सकें। स्वतंत्रता का सदुपयोग करो, तभी तुम तथा तुम्हारा देश स्वतंत्र रह पाएगा। अन्यथा मन मुक्ता के कारण अपने ओज तेज को नष्ट करने वालों को कोई भी अपना गुलाम बना सकता है।